हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे NBC vs BCC full stats plus info, यानी कि nabajyoti club versus BUD CC के बीच जो मैच नंबर थ्री खेला जाना है। ये GUWAHATI PREMIER LEAGUE T20 की जो है टूर्नामेंट चल रही है। ये मैच बीस फरवरी को सुबह दस बजे से स्टार्ट हो जाएगी। वेन्यू जो रहेगा सेम रहेगा। पिच रिपोर्ट की बात कर ले तो अभी जो है फ्रेश सरफेस पे मैचेस आपको देखने को मिल रही है, जहाँ पे रन इसको ठीक ठाक बन रहे हैं। बट यहाँ पे आप जैसे जैसे गेम आगे बढ़ते जाएगा वैसे वैसे यहाँ पे एक्सपीरियंस को अच्छी खासी हेल्प मिलती मिलेगी, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। एवरेज स्कोर यहाँ पे वन ट्वेंटी के आसपास रहती है। अब जो ज़रूरत रहेगी वो रहेगी लास्ट टाइम अपडेट, यानी कि फाइनल टीम वगैरह जो भी अपडेट होती है वो मैं टेलीग्राम में ही प्रोवाइड कर करवाता हूँ, तो इसलिए आपको टेलीग्राम में जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, आपको लिंक से जुड़ जाना है। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। तो हम बात कर लेते हैं nabajyoti club की। तो ये पहली जो है पहला मैच खेलेगी अपना। देखिए इनके तरफ से डेनिश दास एक अच्छे खिलाड़ी हैं, ओपन कर सकते हैं और आप देखेंगे तो रिसेंट टाइम में इन्होंने ठीक ठाक खेला है, तो एक अच्छे खिलाड़ी है, बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। सिलेक्शन भी इनका ठीक रहे है। ओवरऑल रिकॉर्ड की बात कर ले तो अठहत्तर मैचेस में इक्कीस सौ अड़तीस रन है, हाई स्कोर एक सौ तेरह का, एक सेंचुरी है, बारह हाफ सेंचुरी। ओवरऑल का मतलब क्या हो गया, O D D T twenty plus जो टेस्ट मैचेस होते हैं उन सारे मैचेस को मिला के अपने करियर में जितने भी खेले हैं वो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। बाकी देखिए यहाँ पर मैंने एस एम ए ट्रॉफी लिखे हैं। इसका मतलब क्या होता है कि इसका मतलब हो गया सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी, जो कि टी ट्वेंटी के जो खेले जाते हैं उसमें भी ये पार्टिसिपेट कर चुके हैं रिसेंट टाइम में जो दो हज़ार बाईस में खेले गए थे। तो इससे आपको ये समझना है कि ये खिलाड़ी अच्छे लेवल के हैं। सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी में आसाम टीम से खेल चुके हैं तो खिलाड़ी शानदार हैं। परवेज मुशर्रफ एक यंग टैलेंटेड प्लेयर है, ऑलराउंडर सेक्शन में आपको मिलेंगे। और ये प्लेयर जो है डोमेस्टिक लेवल पे आप देखेंगे एक यंग प्लेयर है, उतना आप देखेंगे स्कोर इनसे नहीं बन पाता है, बट ये अच्छे किए हुए हैं, डोमेस्टिक सर्किट में अच्छा खेले हैं। यहाँ पे अगर ओपन करवाया जाता है तो आपके लिए एक जी एल पिक रहेगी, बिल्कुल आप इनको लेके सी बी सी ट्राई कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड बल्लेबाजी करते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स करते हैं, ओपन आ सकते हैं। ओपन नहीं आएंगे तो नंबर चार पाँच पे आपको ज़रूर दिख जाएंगे। ओवरऑल रिकॉर्ड की बात कर ले तो चौरानवे मैचेस में जो देखेंगे तो आठ सेंचुरी या पंद्रह हाफ सेंचुरी है। ये दर्शाता है कि खिलाड़ी ठीक ठाक है और बॉलिंग सभी मैचेस में करते हैं, चाहे वो तीन ओवर के करे या चार ओवर के करे। और इसी में आप देखेंगे एक सौ पैंसठ विकेट भी इनके नाम है, तो खिलाड़ी शानदार है, आप इनको सी बी सी ट्राई कर सकते हैं जी एल में। निहार डेका की बात कर ले तो रिसेंट फॉर्म बहुत ही ख़राब रहा है, एक मैच में ऐसे चार ओवर की गेंदबाजी किए थे, ज़्यादा गेंदबाजी करते नहीं हैं। ओवरऑल रिकॉर्ड देखेंगे तो नब्बे मैचेस में जो है इनके इक्कीस सौ बिरानवे रन है, दो सेंचुरी या दस हाफ सेंचुरी है, इकतालीस विकेट भी लिए। तो पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, ज़्यादा मैचेस में बॉलिंग करते नहीं, आप ट्राई कर सकते हैं। विशाल राय जूनियर की बात कर ले तो एक सौ ग्यारह मैचेस खेल चुके हैं, रिसेंट फॉर्म में एक हाफ सेंचुरी आया हुआ है टी ट्वेंटी के अंदर, वैसे दो सेंचुरी और आठ हाफ सेंचुरी भी बनाए हैं और इकहत्तर मैचेस में बॉलिंग भी की है। तो विशाल राय जूनियर भी आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी, ट्राई कर सकते हैं।
रोशन बासफोर जो कि आपको मिलेंगे बॉलिंग सेक्शन में, आपके लिए एक अच्छी पिक रहने वाली है। ये भी आपको थोड़ी सी गेंदबाजी भी दे देंगे। जो काम आज रोमारियो शर्मा किए हैं वही काम रोशन बासफोरे कर सकते हैं। अब देखिए इनके रोल पे थोड़ा डाउट है, राइट हैंड बैट्समैन है ये तो ठीक है, बट फास्टिंग फास्ट बॉलर है या right arm off spinner. Dream eleven ने जो fantasy में मेंशन किया है राइट आर्म फास्ट, ऑफिशियली जो मेंशन किया गया है वो राइट आर्म ऑफ स्पिनर। तो ये देखना रहेगा कि ये किस तरह से गेंदबाजी करते हैं। उनसठ मैचेस में जो है 807 रन है। ये तेज़ी से तो खेलते हैं बट जो है कंसिस्टेंट कंसिस्टेंट नहीं है प्लेयर, यानी कि टिक के नहीं खेलते हैं, हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं। तो बिल्कुल आप ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं। नंबर तीन से पाँच पे आपको बल्लेबाजी दे सकते हैं। अनुराग तालुकदार जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज है, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है, बहुत ही नीचे बल्लेबाजी करते हैं। अगर थोड़ी सी ऊपर आते हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं। सतहत्तर मैचेस में सत्रह सौ इक्यासी रन है, चार सेंचुरी सात हाफ सेंचुरी भी इनके नाम है ओवरऑल। निवेर डेगा की बात कर ले तो ये भी आप देखेंगे तो मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर लेते हैं। पचासी मैचेस में दो हज़ार पच्चीस रन है, ग्यारह हाफ सेंचुरी है, ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं। ऋतुराज विश्वास भी एक यंग प्लेयर ही है, देखेंगे तो इनके रिकॉर्ड में दिखेगा कि गेंदबाजी अच्छे करते हैं, बट रिसेंट टाइम में इन्होंने गेंदबाजी की ही नहीं है, बहुत ही कम, ना के बराबर। नंबर छः से सात पे आके बल्लेबाजी कर लेते हैं। वहीं धरनी राभा की बात कर ले तो ये भी शहीद मुश्ताक अली ट्रॉफी जैसे टूर्नामेंट में खेल चुके हैं, तो ये भी एक अच्छे लेवल के खिलाड़ी है। ओपनिंग बल्ले गेंदबाजी कर लेते हैं, यानी कि पावर प्ले के अंदर पहला तीसरा दिख जाएगा और डेथ में भी बॉलिंग कर लेते हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे धरनी राभा आपके लिए। सिलेक्शन इनका भी कम मिलेगा, ट्राई कर सकते हैं। बहत्तर मैचेस में पाँच सौ सत्रह रन है, एक सेंचुरी एक हाफ सेंचुरी है, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर लेते हैं लोअर ऑर्डर में आके। यहाँ पे ज़्यादा उतना मौका मिलने का कम चांस है बल्लेबाजी से, बाकी गेंदबाजी से ये काम कर सकते हैं। पैंसठ विकेट चटकाए हुए हैं, सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी जैसे टूर्नामेंट में भी खेल चुके हैं। जो एक प्लेयर रहेंगे आपके लिए सबसे बेस्ट पिक रहने वाली है रोशन आलम। अब इनका भी रोल में थोड़ा सा डाउट है, बट I think कि ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं, ये मेरा मानना है। बाकी देखते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ही शायद बॉलिंग करते हैं और ये कभी-कभी न्यू बॉल से भी बॉलिंग करने आ जाते हैं। एक सौ पंद्रह मैचेस में दो सौ बत्तीस विकेट है, तो आप समझ सकते हैं किस लेवल के खिलाड़ी है। शहीद मुश्ताक अली ट्रॉफी जैसे टूर्नामेंट में भी ये पार्टिसिपेट कर चुके हैं दो हज़ार बाईस में, तो ये भी एक अच्छी पिक रहेगी। ज़रूरत पड़ने पे थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी आपको बल्लेबाजी भी दे देंगे। वहीं रवि छेत्री जो कि बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर ये भी है, सिलेक्शन बहुत ही कम है, एक यंग प्लेयर है बट अच्छा कर सकते हैं। एक सौ तेईस मैच में एक सौ इक्यासी विकेट इनके भी नाम है, ज़रूरत पड़ने पे ये भी थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेते हैं। तो ये एक डिफरेंशियल पिक रहेगी जीएल की, जो कि बल्लेबाजी सेक्शन में मिलेंगे, बहुत ही कम सिलेक्शन है। अमलन ज्योति दास जो कि right arm off spin bowling करके देंगे, अड़सठ मैचेस में जो है इनके नाम सात सौ पंद्रह रन है, चार हाफ सेंचुरी है और वहीं मेडन पचासी डाले हैं, एक सौ विकेट है। विजय हजारे ट्रॉफी में ये पार्टिसिपेट कर चुके हैं आसाम के तरफ से, तो ये भी एक अच्छी पिक रहेगी, बिल्कुल आप इनको टीम में ट्राई कर सकते हैं। चाणक्य शर्मा जो कि हाई सिलेक्टेड जा रहे हैं, बट मुझे इनके स्टेट्स उतने कुछ खास लगे नहीं। तैंतीस मैचेस में पच्चीस विकेट लिए हैं और रिसेंट टाइम में बॉलिंग उतनी करने मिली नहीं है इनको। अब बॉलिंग पूरी मिलती है तो हो सकता है एक से दो विकेट ले जाए, और अगर ये खेल जाते हैं और अगर मैं नहीं लेता हूँ तो दो से तीन विकेट वैसे भी लेके जाएंगे। ये अभी कुछ मेरा जो लक चल रहा है इसी प्रकार का। दीपज्योति सैकिया की बात कर ले तो ये भी देखेंगे जो है एक गेंदबाज है, इक्यावन मैचेस में बिरानवे विकेट है। बॉलिंग रिसेंट टाइम में उतना किए नहीं है, अगर बॉलिंग करते हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं, बट I think कि उतना कुछ खास नहीं कर पाएंगे। बट रिकॉर्ड अच्छा है क्योंकि ये टेस्ट और ओडीडी के मैचेस ज़्यादा खेलते हैं, इस कारण से इनके नाम बिरानवे विकेट है। अभिजीत सिंह रॉय की बात कर ले तो right arm off spin bowling करते हैं, पचपन मैचेस में जो है मात्र सत्ताईस मैचेस में ही बॉलिंग की है। एक यंग प्लेयर है, इस कारण से मैं अभी रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। मिडिल ओवर में के बल्लेबाजी भी दे देते हैं। सेम पल्लव कुमार भी एक यंग प्लेयर है, उतने अच्छे लेवल से खेले नहीं है। पैंतीस मैचेस में देखेंगे बासठ विकेट इनके भी नाम है। Right arm leg spin bowling करते हैं, ट्राई कर सकते हैं। अब इनके अगेंस्ट जो खेलेगी BUD CC, BUD CC एक मैचेस खेल चुकी है ऑलरेडी। इनके तरफ से ऋषभ दास जो कि अच्छे लेवल से भी खेल चुके हैं, फ्लॉप हुए हैं पहले मैच में, बट अच्छा कर सकते हैं। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि ये ओपन आ सकते हैं, सिलेक्शन अब भी कम है और पहले भी कम था, तो ये खिलाड़ी अच्छा कर सकते हैं। हरदीप सिंह के भी बारे में बताया था कि ये भी खेलते हैं तो ओपन आ सकते हैं। इन्होंने बयालीस की नोक खेली थी, बट आप ऋषभ दास को इग्नोर नहीं कर सकते, खिलाड़ी शानदार है। सौरभम पुरयक्सा की बात कर ले तो Syed Mushtaq Ali trophy plus Vijay Hazare trophy यहाँ पे ये खेले हैं। वन डाउन आते हैं प्लस चार ओवर की गेंदबाजी करते हैं, बट यहाँ पे क्या हुआ, धोखा दे गए, बॉलिंग ही नहीं किए। अब क्यों नहीं किए ये कहना मुश्किल है, बट बॉलिंग करना जानते हैं, बॉलिंग कर सकते हैं। रियान पराग के बारे में ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए नंबर चार पे आएंगे, मैंने मेंशन किया भी था कि नंबर चार पे आएंगे, प्लस डेथ में बॉलिंग किए थे सत्तरवां और उन्नीसवां ओवर, जो कि इनको इंपॉर्टेंट बनाता है। सीबीसी के एक बेस्ट ऑप्शन निकल के आ रहे हैं। कौशिक गिरी की भी बात बताया था कि मैंने कि ये लेफ्ट हैंडर के सामने अच्छी खासी गेंदबाजी कर लेंगे, और वही हुआ, चार ओवर की गेंदबाजी करके गए, नंबर पाँच पे भी आए। एक सीबीसी के अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं कौशिक गिरी भी, तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। इरिक रॉय इनके विकेट कीपर बल्लेबाज बहुत ही नीचे आए थे, तो आप इनको ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं। परवेज अजीज अगर सामने राइट हैंडर बहुत ज़्यादा रहता है तभी ये गेंदबाजी करते हैं, नहीं तो ये हार्ड हिटिंग फिनिशिंग के रोल में आपको दिख जाएंगे। निपन डेका जो कि अच्छे लेवल पे खेल चुका है, I think Syed Mushtaq Ali trophy या फिर विजय हजारे ट्रॉफी में जो है खेल चुके हैं, तो ये भी एक अच्छी पिक है, डेथ में बॉलिंग कर सकते हैं। यहाँ पे सोलहवां और अठारहवां डलाया गया था, बट खिलाड़ी ठीक ठाक है। देखिए लेफ्ट हैंडर इस मैच में ज़्यादा था, इस कारण से जीतू अली को भी बॉलिंग करवाया गया था तीन ओवर का, बट विकेटलेस गए थे। इस मैच में देखना है लेफ्ट हैंडर कितने हैं, उस हिसाब से आप इनको ट्राई करेंगे। अगर सामने वाली टीम में टॉप फोर फाइव में चार से पाँच लेफ्ट हैंडर है, तब आप जीतू अली को भी ट्राई कर सकते हैं।
अभिलाष गोगोई बिल्कुल बॉलिंग करेंगे चार ओवर के, और ये डेथ में बीसवां ओवर लास्ट मैच में डाले थे, जो कि इनको इंपॉर्टेंट बनाता है। अब देखिए पुष्पराज शर्मा इस मैच में एक ही जो है ओवर किए थे, बट मैं आपको बता दूं क्यों किए थे, क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर बहुत ज़्यादा था और लेफ्ट हैंडर को लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग जब भी करता है तो उनकी पिटाई होती है, और वही देखने को मिला। इस कारण से इसको गेंदबाजी नहीं दिया गया, बट इस मैच में चार ओवर की गेंदबाजी आपको देने की क्षमता रखते हैं, आप इनको सी बी सी ट्राई कर सकते हैं। अब आप यहाँ से BUD CC के फुल स्टेट देख सकते हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहें उन सारे प्लेयर्स के स्टेट्स यहाँ पे अवेलेबल है। देखिए ऋषभ दास बहुत बड़े प्लेयर है, पहले मैच में ओपन आके फ्लॉप गए हैं। Syed Mushtaq Ali trophy, Vijay Hazare trophy, Ranji trophy, recent time में जितने भी ट्रॉफी हुए हैं आसाम के तरफ से पार्टिसिपेट किए हैं, तो खिलाड़ी शानदार हैं। हरदीप सिंह का आप स्टेट देख सकते हैं। रियान पराग तो रियान पराग भी सारे टूर्नामेंट खेले हैं, इनके बारे में मैं लिखा ही नहीं हूँ क्योंकि ये तो टॉप क्लास प्लेयर्स हैं ही। परवेज अजीज का आप रिकॉर्ड देखना चाहते हैं देख सकते हैं। देखिए सौरूपम प्रत्युक्षा विजय हजारे ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी में खेल चुके हैं, यहाँ पे भर भर के गेंदबाजी करते थे। 104 मैचेस में 126 विकेट है। रिसेंट टाइम में भी गेंदबाजी किए थे, बट इस यहाँ पे जो पहला मैच खेला गया वहाँ पे बॉलिंग नहीं किए हैं। निपन निपन डेका जो है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में पार्टिसिपेट कर चुके हैं। कौशिक गिरी तो खेल ही चुके हैं, इस मैच में बॉलिंग भी किए थे। जीतू अली, अभिलाष गोगोई, अबू नचीम अगर खेलते हैं जो कि आरसीबी के लिए भी खेल चुके हैं, आईपीएल खेल चुके हैं, तो खिलाड़ी शानदार है। ओपन और डेथ में बॉलिंग करते हैं, बिल्कुल आप टीम में ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से और भी कुछ प्लेयर है, आप उनके बारे में जानना चाहते हैं, उनको देखना चाहते हैं, उनके रिकॉर्ड देखना चाहते हैं, तो बिल्कुल यहाँ से आप देख सकते हैं। उन सारे प्लेयर के स्टेट्स यहाँ पे अवेलेबल है। अगर इनमें से कोई खेल जाते हैं न्यू प्लेयर्स तो आप यहाँ पे आके उनके स्टेट्स चेक कर सकते हैं और उसी बाजी अपनी टीम में सेलेक्ट सेलेक्ट भी कर सकते हैं। अब चलते हैं हम अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस हम वहीं पे करेंगे। यहाँ पे देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन दोनों ही एक लेवल के हैं, देखेंगे ये भी नंबर पाँच छः पे आते हैं, ये भी नंबर पाँच छः पे ही आते हैं। बट एरिक रॉय एक अब जो है लास्ट मैच में अच्छी नोक खेले थे, इस कारण से इनका सिलेक्शन अच्छा है। बट जिनके पहले बल्लेबाजी आती है, मैं यही कहूँगा कि आप उनको लेके चले, तो ये आपके लिए बिल्कुल फ्रीडम है, आप जिसको लेना चाहते हैं ले सकते हैं। लगभग दोनों का क्रम एक ही है। बैटिंग सेक्शन में देखिए आप परवेज अजीज़ को लेना चाहते हैं ले सकते हैं। मैं देखूंगा कि सामने राइट हैंडर ज़्यादा है या फिर लेफ्ट हैंडर ज़्यादा है, उस हिसाब से प्लेइंग इलेवन के हिसाब से मैं परवेज अजीज़ को लूँगा। अभी के लिए मैं नहीं लिया हूँ। मैं यहाँ पे डेनिस दास जो कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जैसे टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर चुका है, मैं उनको लिया हूँ। एक होगा लास्ट मैच में बीसवां ओवर डाले थे, इस कारण से मैं इनको ले रहा हूँ। यहाँ से देखिए मैं एक रिस्क लिया हूँ, यहाँ पे क्या रिस्क लिया हूँ, मैं हरदीप सिंह को नहीं लिया हूँ। इस मैच में जो ऋषभ दास के हैं मैं उनको लिया हूँ, जो लास्ट मैच में फ्लॉप हुए थे, मैं उनको लेके जा रहा हूँ। आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एस सिंह के साथ जा सकते हैं। मैं अभी आर दास के साथ गया हूँ क्योंकि ये सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी या फिर विजय हजारे ट्रॉफी सारे मैचेस में ये पार्टिसिपेट कर चुके हैं, तो ये एक बड़े प्लेयर है, मैं उनको लेके जाऊँगा। यहाँ से देखिए जीतू अली लास्ट मैच में तीन ओवर की गेंदबाजी किए थे। अगर सामने लेफ्ट हैंडर ज़्यादा है तो ये बॉलिंग करेंगे। ये कब मैं बताऊंगा, ये टेलीग्राम में कि सामने कितने लेफ्ट हैंडर है। अगर ज़्यादा लेफ्ट हैंडर रहते हैं टॉप फोर फाइव में तो जीतू अली बॉलिंग कर सकते हैं।
अब यहाँ से मैंने रियान पराग को ले लिया हूँ और यहाँ से अमलन ज्योति दास को ले लिया हूँ। ये बॉलिंग अच्छे खासे करते हैं, ऑलराउंडर तो नहीं है, सिर्फ बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं। मैं इनको लेके जा रहा हूँ। यहाँ से देखिए एस पुरियक्सला लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किए, बट खिलाड़ी शानदार है, वन डाउन आए थे, बॉलिंग करते हैं तो आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी। यहाँ से मैं आपको बता दूँ जीएल की एक पिक परवेज मुशर्रफ अगर खेलते हैं तो आपको टॉप फोर में या तो डायरेक्टली ओपन भी आ सकते हैं, प्लस आपको तीन से चार ओवर तो गेंदबाजी देने ही चाहिए। यहाँ से आपको मिलेंगे कौशिक गिरी, लास्ट मैच में चार ओवर की गेंदबाजी किए थे और इसलिए मैं इनको ले रहा हूँ। नंबर पाँच पे भी बल्लेबाजी करने आ गए थे। रोशन आलम जो कि सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी जैसे टूर्नामेंट, रणजी ट्रॉफी जैसे टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर चुके हैं, इस कारण से मैं इनको ले रहा हूँ और एक अच्छे प्लेयर है, विकेट टेकर बॉलर है, इस कारण से मैं रोशन आलम को यहाँ पे लिया हूँ। यहाँ से देखिए अबू नसीब खेलते हैं तो बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। सी शर्मा हाई सेलेक्टेड जा रहे हैं, बट मुझे उतने स्टेट्स उतने कुछ खास नहीं लगे। आप सेफ जाना चाहते हैं तो डी राभा के जगह ले सकते हैं, बट डी राभा को मैं इसलिए लिया हूँ क्योंकि ये अच्छे लेवल पे खेल चुके हैं, इसलिए मैं डी राभा के साथ गया हूँ। यहाँ से मैं पी शर्मा को बैक किया हूँ। लास्ट मैच में एक ओवर की गेंदबाजी मिली थी, इस मैच में चार ओवर की गेंदबाजी कर सकते हैं। नेपन डेका जो है, एन डेका जो है ये डेथ में बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं, प्लस हार्ड हिटर बैट्समैन है। यहाँ से और कोई भी एक चॉइस मैं आपको बता दूं कि रोशन बासफोरे आपको नंबर तीन से चार या पाँच पे आके दिख जाएंगे, प्लस आपको दो से तीन ओवर की गेंदबाजी भी दे सकते हैं, तो इनका ध्यान रखना है। आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, एक ऑलराउंडर प्लेयर है बट पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, ज़्यादा बॉलिंग करते नहीं है, बट आपके लिए डिफरेंशियल साबित हो सकते हैं। आप रोशन बासफोरे को ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से आर विश्वास जो कि बॉलिंग रिसेंट टाइम में नहीं की है, बट इनका रिकॉर्ड अच्छा है, इस कारण से मैं अभी नहीं ले रहा हूँ। मैं यहाँ पे क्या किया हूँ, एन डेका के साथ गया हूँ। एक विकेट कीपर आपके लिए मैं छोड़ दिया हूँ, आप जिसको लेना चाहते हैं ले सकते हैं। अभी के लिए जो है अपनी डेमो टीम कुछ इस प्रकार से बनी है। डेमो टीम में कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी आपको दिख रही है, ये नंबर चार पे आएंगे, ये नंबर पाँच पे आएंगे। दोनों लास्ट मैच में चार चार ओवर की गेंदबाजी किए थे। यहाँ पे सीबीसी के लिए आपके पास ऑप्शन है डी दास यहाँ पे कर सकते हैं, आर दास, ये दोनों सीबीसी के अच्छे ऑप्शन हैं, बिल्कुल आप जीएल में ट्राई कर सकते हैं। इनके अलावा रोशन आलम अगर पहले बल्लेबाजी गेंदबाजी आती है तो इनको ट्राई कर सकते हैं। एन डे का पहले बल्लेबाजी आती है तो एक सीबीसी के अच्छे ऑप्शन रहेंगे। तो ये अभी के लिए अपनी डेमो टीम है। विकेट कीपर आपकी चॉइस है, आप जिसको लेना चाहते हैं ले सकते हैं। अभी के लिए अपनी डेमो टीम इस प्रकार से है। तो यहाँ पे जो फाइनल टीम आएगी टेलीग्राम में वो आएगी लाइनअप के बाद। और मैं आपको बता दूं जो भी फाइनल टीमें आती है, मैं ये कभी नहीं कहता कि आप हमारी टीम को ही कॉपी करके खेलो। स्टेट्स आपके सामने है, मेरी टीम जो रहती है स्टेट्स वाइज ही रहती है। अब कोई जो अच्छा कर जाए ये कहना मुश्किल है, इसलिए आप अपनी टीम क्रिएट करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.